है फ्रेंड्स वेलकम टू विदेशी ट्रेवलर और मैं हूँ आपका ट्रेवल दोस्त विदेशी ट्रेवलर आज की इस वेडियो में हम बात करने वाले हैं USA ट्रिप के अक्स्पेंस के बारे में साथ में ही आप किस तरीके से यूस का ट्रिप है वो प्लां करना है वो भी सस्त हुआ है तो सबसे पहले उन लोगों से रिट्वेस्ट है भाईो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज जाके और सब्सक्राइब कर लो पूरे यूएस का ट्रिप फिनिस हो चुका है सारे के सारी वीडियो डाल चुके हैं और अभी तक आपने अगर बेल बटन है जो उसे प्रेस नहीं किया है तो उसे भी जरूर प्रेस करें जी हां इस ट्रिप का अक्सपेंस जानकर आप आपको हैरानी जुरूर होगी क्योंकि मैंने यह ट्रिप मातर एक लाख अठाइस हजार रुपए में कम्प्लिट किया है और वो ट्रिप था एक महिने का ट्रिप था और इस एक महिने में मैंने नाइन सिटीज कवर किया यूएसे की इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर करना ना भूलें क्योंकि जब हम गुरूप्स में गुंते हैं तो अगर आप अपने फ्रेंड्स के साथ यह वीडियो सेर करेंगी तो वह भी रेडी होंगे आपके साथ ट्रेवल करने के लिए जब भी हम यूएस का वीजा अपलाई करते हैं तो उसके लिए फ्लाइट बना चुका हूं एक वीडियो बनाया जिसमें मैंने जनरल इंफोर्मेशन दिया यूएस वीजा के बारे में दूसरा वीडियो बनाया जिसके अंदर मैंने बताया कि किस तरीके से आपको फोर्म है वो फिलब करना है थर्ड वीडियो बनाया जिसके अंदर मैंने यह एक्स्प देख रहे हैं जो भार जागे पढ़ना चाहते हैं उनके लिए मैं एक वीडियो बना चुका हूं जो है एफ वीजा जिसे हम स्टुडेंट वीजा बोलते हैं तो यह सारे की सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिये गए हैं और यहां भी आप चेक कर सकते हैं दोस्तों मैं पूरी कोशिश कुरूंगा कि आपके माइंड में जितने भी सवाल चल रहे हैं उनका आंस्वर मैं इस वीडियो के अंदर दे पाऊं अगर फिर भी मैं ऐसे कुछ वो पूश सकते हैं मैं उसका one by one सब का रिप्लाई करने वाला हूँ अब हम बात करते हैं बजट सबसे पहले हम बात किरेंगे फलाईट जब भी हम लाइट की बात करते हैं तो हमेशा आपको फिलाइट है वह at least फॉर्ट फॉर फाइफ मेंस पहले करना है अगर Debatte करना है तो अगर मैं flight cost की अगर बात करूं तो मैंने जो flight book की थी वो 5-6 महीने पहले book किया था और मेरे जो जाने की flight थी उसकी जो cost थी 14,000 और जो आने की जो flight थी return flight उसकी cost थी 17,500 इस में मैंने 31,500 के अंदर मैंने complete flight book कर लिया जाते टाइम मेरे पास सिरफ 10 kg का बैग था जिसके अंदर मैंने travel किया था और आते टाइम मैंने shopping होगा भी किया था इस वज़े से मेरा लगया जब वो increase हो गया तो मैंने साथ में 12 kg का एक बैग है वो भी add-on कर लिया तो इसकी व अगर आप भी सस्ते के अंदर flight book करना चाते हैं तो आपके दोस्त ने विदेशी ट्रेवलर ने एक गुरूप बनाया हुआ है विदेशी ट्रेवलर के नाम से facebook पे साथ में instagram पर भी विदेशी ट्रेवलर का account है वहाँ जाके आप follow करें गुरूप को join करें जब भी कोई अच इतने भी दोस्त लोग हैं वह सारे के सारे लोग भी सस्ते के अंदर flight book कर पाएं और सस्ते के अंदर घूम पाएं इसका जो लिंक है वह description box में आपको मिल जाएगा now second point accommodation accommodation में अगर आपको free के अंदर stay करना है तो उसके लिए पहला option है couch surfing लेकिन US के अंदर couch surfing है काफी ज़्यदा tough है क्योंकि US के अंदर कुछ भी हरीवे नहीं पीन था couch surfing आपको कैसे करनी है यह चीज मैं वीडियो की last में बताऊंगा और किस तरीके से मैंने couch surfing के त्रूप experience में वीडियो की last में शेयर करने वाला हूं तो इस वीडियो को last तक देखना ना भूलें अब हम बात करते हैं hostel की hostel है आप booking.com से book कर सकते हैं link description box में डाल दिया गया है अगर आपको अच्छा hostel book करना है तो मैं आपको suggest करूंगा US के अंदर एक high USA hostel होस्टल है तो उसके अंदर क्या है कि दो चीज अच्छी है एक तो यह है कि अगर आप उसकी membership लेते हैं तो उसके एटीन डॉलर आपको spend करना भड़ता है once you take membership then आपको जब भी आप hostel book करेंगे high hostel से तो वहां पर आपको three dollar का discount मिन जाएगा साथ में ही वो free walking tour है वो भी provide करते हैं मैंने यह भी पाया कि high USA hostel है वो काफी ज्यादा clean था अच्छा था इवन आप couple भी जा रहे हैं वहां पर तब भी आप उस hostel के अंदर stay कर सकते हैं जब भी आप hostel book करें तो हमेशा आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि breakfast है वो आपको ज़रूर include करना है क्योंकि US के अंदर खाना बहुत पहेंगा है तो यह चीज ध्यान में रखनी है अगर आप hostel में breakfast करेंगे तो आपके वो सस्ता पड़ेगा अब हम बात करते हैं airbnb आप airbnb से भी book कर सकते हैं अपना apartment बुक कर सकते हैं अगर आप group में जा रहे हैं couple जा रहे हैं या two three लोग जा रहे हैं तो आप वहां से book कर सकते हैं साथ में hostel जब भी आप बुक कर रहे हैं तो हमेशा अपने साथ में एक लोग है वो जरूर करें अधरवाइज आपको वहाँ पे हर जिगे लोग के लिए पैसा देना पड़ेगा उसका रेंट है वो देना पड़ेगा तो यह चीज आपको ध्यान रखने अब आपके माइंड में एक चीज काफी लोगे पास पैसे हैं लेकिन फिर भी वह छॉस्टल में रहते हैं उसके पीछी रीजन है कि होस्टल में हर कंट्री से आपको लोग में और वहाँ पर आपको एक डूसरे के साथ में अक्स्पिरियम्स स also share करने का मूझा मिलेगा अगर आप होटेल करते हैं तो و कर आप एक अकेले एक रूम में चले जाते हैं और वहां पर आपको ना कोई डिस्टब करेगा ना कोई आपसे बात करेगा और आप वहापिस आ जाओगे आपको कोई भी एक नया परसंदी मिलेगा जो आपके साथ experience है वो शेयर कर सके तो इप वांट तो इनक्रीज ओर नॉलेज देन आई परसंदी रिकमेंड यू बुक गुड होस्टल नेक्स पाइंड इस करनशी कहां से लेने कैसे लेने काफी सारी कंपनी जो करनशी एक्सेंज करती हैं आप वहां से ले सकते हैं काफी सारे पैंक से जो फोरेक्स का अड़े करते हैं मैं लेता हूं थोमस कुक से अभी तक मैंने थोमस कुक से लिया है मेरा अक्स्पिरेंस है कभी अच्छा रहा है तो मैंने अभी तक चैंज नहीं किया दूसरा ट्राइव नहीं किया तो बाकी अदर्स के वारे में अपना अक्स्पिरेंस नहीं बता सकता लेकिन थोम या next time जब भी आप forex card को reload करवाते हैं तो उस case में आपको nearest जो branch है वहाँ पे आपको जाना पड़ता है इसके लिए कुछ documents है वो required होते हैं पहली चीज वीजा, pen card, return flight ticket, इसके लावा passport ये आपको required होते हैं ये आपको लेके जाने होते हैं और currency है वो exchange हो जाती है अब करना क्या है आपको कुछ cash लेना है और बाकी का जो पैसा है वो forex card में reload करवाना है अब आपको एक चीज बताना चाओंगा जब भी आप US trip पे जाएं तो उस branch के अंदर एक form होता है वहाँ पे वह form advance में 2-3 form advance में ही आप फिल करके जा सकते हैं मतलब उस पे आपको signature करके देखे जाने हैं in case अगर आप US trip पे हैं और आपका पैसा कम पढ़ गया है तो उस case में आप अपने account से direct उनके account में पैसा transfer कर सकते हैं वह आपका sign किया वह form उठाएंगे और उसके साथ में attach करेंगे और आपके account में पैसा transfer कर देंगे Forex card के हम बात करें तो Forex card दो आते हैं एक card है जिसमें multi currency card होता है एक card होता है जो single currency card होता है जिसमें US dollar रखता हूं क्योंकि US dollar हो एक standard currency है next point luggage अगर आपको सस्ते में घूमना है तो हमेशा luggage कम से कम रखें और अच्छे से घूमना है तब भी कम रखें मैं जब यहां से गया था तो मातर मेरा जो weight था वो 9 kg था 9 kg के अंदर में travel कर ला था तो इसलिए मुझे घूमने का काफी ज़्यादा मजा आया अब आपको क्या-क्या उस luggage में लेना है वो मैं आपको बता देता हूं आप किसी भी ट्रिक पर जाते हैं जाने से पहले आप वहां का temperature जरूर चेक कर लें उस temperature के अपकी पैकिंग होने वाली है simply अगर आप solo traveler हैं तो two trousers, two t-shirts इसके लाबा three to four hundred garments के pair हैं वो ले सकते हैं इसके लाबा three pairs हैं आपे good quality socks ले सकते हैं अच्छे quality के लेंगे तो वो सड़ेंगे नहीं इसके लाबा आप universal charger है वो साथ में carry कर सकते हैं power bank carry कर सकते हैं इसके लाबा जो neck pillow होता है वो carry कर सकते हैं अगर आप ऐसी city में जा रहे हैं या ऐसे देश में जा रहे हैं जहां पे ठंड है या minus में temperature है या वहाँ पे बरख है तो उस case में आपको tracking shoes हैं वो लेने must हैं आप tracking shoes हैं वो decathlon से ले सकते हैं और अगर आपको वो फसंद नहीं आया तो आप दूसरे देश में उसको change भी करवा सकते हैं वहाँ पर अच्छी quality का मिल गया तो उसको change भी करवा सकते हैं या कुछ इस चूज में कुछ defect है तो आप वहाँ पे दूसरी चीग भी change करवा सकते हैं यह एक अच्छी चीज है तो आप decathlon से आप purchase कर सकते हैं इसके लाव आपने साथ में हमेशा एक water bottle हो carry करें नोर्मली क्या होता है कि जब भी हम water bottle carry करते हैं तो security process के अंदर उस bottle को फैंक दिया जाता है या मौका मिले वहाँ भर सकते हैं इस तरीके से आप पैसा बचा सकते हैं पानी खरीदने की जरूरत नहीं है हर जिग है जहां भी आप tap water उसको भी fill करके easily पी सकते हैं वह भी अच्छा पानी होता है तो कोई problem नहीं है अगर आप अपने साथ में cosmetic kit carry कर रहे हैं तो उस case में आपको ध्यान रखना है कि जो भी products आप carry कर रहे हैं वह normally कुछ flights होती हैं जो 50 ml है वह allow करती हैं कुछ होती हैं 100 ml भी allow करती हैं लेकिन ध्यान रखना है कि हर उस product पे एक label जुरूर लगा हो होना चीए जिसमें mention होना चीए कि यह इतने ml का है अगर आपके पास छोटा छोटा भी मतलब कोई भी product और उसके ओपर लेबल नहीं है तो उस case में वह product आपका फैंक दिया जाएगा मेरे साथ में ऐसा हुआ था मैं मतलब mustard oil हो लेके गया था एक में चोटी सी bottle में वह even 50 ml ही था लेकिन फिर भी मेरा फैंक दिया गया तो मुझे बहुत problem होई उसकी वजह से त next point food अगर मैं food की बात करो तो यूएस के अंदर खाना पिना भी बहुत महेंगा है अगर आप vegetarian है तो चिंता वाली बात नहीं है आपको easily vegetarian इंडियन restaurant मिल जाएंगे at the end वह भी भेंगे तो उस case में आपको क्या करना चाहिए यूएस के अंदर एक super market होता है super store बोलता है आज पास में जहां पर आपको सब कुछ मिलता है आप वहां से fruits वगरा है या कुछ ready foods वगरा है noodles वगरा है इस type की सारे के सारी चीज़े आपको वहां पर मिल जाएंगी तो आप वहां जाके वहां से लेके आए अपने hostel में लाके उसे ready करें और खालें या अगर आप airbnb के through room book किया है आपने तो वहां भी आप घर पे ready कर सकते हैं तो ऐसे करके आप पैसे बचा सकते हैं अगर आप hostel में हो अगर आपके पास ऐसा food है जो खराब होने वाले लाइक दूध है इस टाइप की चीज़े होते हैं तो एक common freeze होता है तो वहां पर क्या होता है आपको एक tray मिलेगी उस tray पर आपको अपना नाम लिखना है आपका room number लिखना है और उस tray के अंदर आपने अपना जो भी आप सामान लेकर आए वह रख दिया और आपने फ्रीज में रख दिया नौर्मली कोई भी टच करता नहीं है आपके food को तो इस तरीके से आपको freeze करना है और इस तरीके से अपना food को आपको preserve करके रखना है इसके अलावा अगर आप vegetarian है तो especially आपको आप इंडिया से जब भी जाए तो आप ready foods हैं वह साथ में carry कर सकते हैं like noodles and all those things इसके अलावा अगर आप winter में जा रहे हैं तो जो दैसी लड़ू होत आप emergency में खा सकते हैं अगर आपको vegetarian restaurant नहीं मिलगा तो उस case में वह आपके काम आएगे साथ में अगर आप कुछ ऐसा food साथ में लेके जाएगे like laddoos and all those things जो इंडियन्स लोग like करते हैं और आप बहुत सारे आपके friends भी लोग मिलेंगे जो other country से आए हुए हैं तो आप उनक एक नया experience मिलेगा नया कुछ खाने को मिलेगा नया कुछ सीखने को मिलेगा एक नया test है आप वो अनुभाव कर पाओगे next point sim card जब मैं US trip पे था तो एक महिने के लिए था मैंने sim card यूज नहीं किया था मुझे लग रहा था कि US बहुत बड़ा देश है उसके अंदर हर जिके मुझे wifi मिलेगा लेकिन ऐसा नहीं था अगर आप 2-3 लोग जा रहे हैं या फिर आप 10 days से उपर जा रहे हैं one week या फिर 10 days 15 days one month तो आपको sim card ले लेना चाहिए यह मेरी personally recommendation है क्योंकि कापी जगे मैंने ऐसी problem फेश की जहां पे wifi नहीं था मैं इधर उदर बटकता रहा और मैंने बे बज़े आदा गंटा कहीं एकट गंटा ऐसे खराब किया तो मैं नहीं चाहता कि आपके साथ भी वह हो time है वह कापी ज़्यादा कीमती है अगर मैं वह time save करता तो उस time में मैं कुछ और explore कर पाता तो आप sim card ले लें ज़्यादा अच्छा रहेगा नेक्स्ट ट्रांसपोर्टेशन अगर आप तीन से चार लोग हैं तो आप uber है वह भी book कर सकते हैं साथ में वहाँ पर एक यूएस के अंदर एक local taxi चलती है यूज़ कर सकते हैं अगर आप यूएस के अंदर parking है वह अफोड कर सकते हैं तो उस case में आप self driving car है वह भी hire कर सकते हैं और उससे भी आप अच्छे से गूम सकते हैं enjoy कर सकते हैं इसके लावा third part आता है public transport अगर आप public transport यूज़ करना चाहते हैं अगर आप solo traveler है तो आपके लिए वह सबसे best है और emergency में आप uber यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कुछ नहीं मिल रहा है उ a forward नहीं कर सकते में बस और mt rook की बात करता हूं बस और mt Istra cd में आपको ध्हalsु आज अ किसंदे ना है कि आप कितने दिन दिन के लिए उससी डियरियर कवास कर रहा है अगर वह सबसरा यूज़ करना है पूरे दिन घूमना है तो इसक में पूरय वन-दे का पास ले सकते के Q3, सकते हैं 7 देज का पास ले सकते हैं तो आप वह पास देख ले हूं पर इसाप लगा लें अपना तक गणी थ Turns वह लगा निंदन, कि असsy만 बया रहे हैं और आप उसका युटिलाइज कर पाएं यहां कर पाएंगे उस ले Children कर शक्र。 अगर आप one time कहीं पर travel कर रहे हैं तो उस case में आपको अपने साथ में change हो रखना है क्योंकि आपने पीछे की वीडियो में देखा हो गाई US वाली जो वीडियो मैंने डाली दी उसमें मैंने दिखाया भी था कि बस के अंदर आगे एक fair machine लगी भी होती है तो उसमें क्या होता है सिर्फ taking है giving नहीं है आपको सिर्फ पैसा डालना है वापिस नहीं निकलेगा suppose करो फेर है वो 1.25 है 1.25 है तो उस case में आपके पास change होना जरूरी है अगर change नहीं है आपके पास 5 डॉलर आपने 5 डॉलर डाल दिया तो वह वापेस नहीं मिलने वाला तो यह चीज ध्यान रखने है नॉर्मली यूएस के अंदर 1.25 1.75 1.50 तो यह एक तरीके से नॉर्मली फेर होता है ज्याद आतर बस बसे और मेट्रों में नेक्स पowing 네ंज़ इंटर सिटी बस और फ्लाइट्स अब आ बात करता है हमें कि आपको एक सिटी से दूसरी सिटी में कैसे करना हैं ध्यान देना है अगर आपका प्लान फिक्स है पहले से तो उस केस में आप देखें कि कितने डिस्टेंस आपकी ज्यादा डिस्टेंस है तो आप फ्लाइट बुक कर सकते हैं आपकी डिस्टेंस कम है तो आप बस बुक कर सकते हैं लेकिन बस और फ्लाइट ट्राई करें कि आप यहां पर इंडिया में ऐसा नहीं है लेकिन यूएस के अंदर जो बस के जो फेर है वह इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है तो इसलिए आप एडवांस में बुक करें साथ में यूएस के अंदर बसे जहें लिटे हैं जो भी आपका बैक साइज है उसका एक लिमिट है इसका यूए मीं करना आप ऐकुछ करना आप ज्यादा अकस्त्रा पैसे देने पड़ेगी इसके लाव बात करता हूं flights की तो अगर मैं flight की बात करें तो अगर आप flights की cost दखोगे तो आपको बहुत सचता लगेगा लेकिन वह एक्चल में महेंगा है महेंगा इसलिए है क्योंकि ना तो उस spare के अंदर बैग है वो addon होता सिर्फ एक laptop bag आप carry कर सकते हैं इसके लिए नहीं वह टेक्स है वह इंक्लूड होता तो जैसे आप फाइनल स्टेज पर पहुंचेंगे तो वहाँ पर टेक्स वह इंक्लूड हो जाएगा और बैग हमेशा आपको उसी टाइम एड़ोन करना है अगर आप उस टाइम बैग एड़ोन नहीं करेंगे और काउंट आप पैसा सेव कर सको नेच्ट पॉइंट आपको शोपिंग कैसे करनी है और कब करनी है हमेसा सोपिंग आपको लाश्ट के टू-तुरी डेज में करना है ताकि आप अच्छे से घुम सकते हैं ऑगर आपको ब्रैंडेट कपड़े खरी ने उस केस में आप जारा ट्राह कर सक कर सकते हैं इसमें ज्यादा तर लेडिस का ही स्टप मिलता है लेकिन अगर आप स्ट्रीट शॉपिंग करना चाहते हैं तो उसके भी काफी जिगर ओप्संस हैं वह आउलेबल हैं तो नॉर्मली अगर आपको कपड़े करीद दें तो उसकेस में आप अपना कैस है वो यूज कर सकते हैं अगर आपको इलेक्ट्रोनिक्स पर्चेस करना है तो उसकेस में आपको क्या करना है उसकेस में आप ओनलाइन भी पर्चेस कर सकते हैं अमेजोन.com पर पर्चेस कर सकते हैं लेकिन ध्यान रखना है यूज के अंदर जितने भी ओनलाइन शॉपिंग वेबसाइट प यह चीज धान देनी है, तो Amazon.com से आप कुछ पर्चेस करना चाहिए, वहाँ से पर्चेस कर सकते हैं, इसके अलावा अगर आप कुछ Apple का प्रोडक्ट लेना चाहते हैं, तो Apple.com से डारेक्ट पर्चेस कर सकते हैं, और नियरेस्ट स्टोर पे जाके आप वहाँ से अपना सामान हैं, वह पिक कर सकता हैं, इसके लावा एक और चीज़, एक श्टोर और फैमस है, बी एंड एच फोटो वीडियो, यह एक ओनलाइन वेब साइट है, जिसके ओफलाइन श्टोर्स भी अउलेबल हैं, आप ओफलाइन जाके खरीच सकते हैं, ओनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, अब खास बात यह है, कि इन तीनों साइट्स पर आपके डेपिट और क्रेडिट कार्ड भी काम कर जाएंगे, इस्पेसिली अमेरिकन अक्स्प्रेस अगर आपके पास है, तो वो काम कर जाता है, मैंने ट्राइ किया है, जब भी हम अपने कार्ड को एक नई लोकेशन से स्व करना है, वो साथ में करना है, और वो एक्टिवेटेड भी होना चाहिए, क्योंकि उसकेस में आपको एक मेसेज करना होता है, और कार्ड को फिर से अनब्लोक करना होता है, यह शोर करना होता है, यह ट्रांजेक्शन मैंने किया है, तभी आप वो डेबिट और क्रेडिट कार काड हो यूज कर पाएंगी अगर आप अपने साथ मोबाइल नहीं कर रहें तो उस केस में वह आपका फैमिली मेंबर है उसके पास फोन होना चाहिए और जब भी ऐसा मेसेज आए तो वह उस मेसेज को कर पाएं तभी आप वह काड यूज कर पाएंगे यह जो मैं experience बता रहा हूँ इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद ने shopping किया था मैंने एक Macbook Air खरीदा था यूज से एक Apple का phone खरीदा था Access Max इसके अलावा iPods खरीदा कपड़े खरीदे यह सारी चीज़े मैंने पर्चेज किये थे तो इस वज़े से मुझे यह पता है मेरे सामने जो जो प्रोब्लम सही हो सारी मैं आपको advance मैं बता रहा हूँ ताकि आपको problem ना आए अब हम बात करते हैं कि किस तरिके से मेरे को couch surfing के थ्रिव इस्टे मिला पहली चीज तो यह है कि US के अंदर कुछ भी फरी नहीं है मैं पहले भी बता चुका हूँ तो इसलिए US के अंदर काफी ज्यादा tough है couch surfing लेकिन फिर भी कुछ points में आपको बताता हूँ अगर वो points आप माइंड में रखेंगे तो आपको couch surfing के थ्रिव इस्टे मिलना आसान हो जाएगा अपनी profile हमेशा well maintain रखें जैन्वन लगनी चाहिए proper update होनी चाहिए पहली चीज तो यह दूसरी चीज जब भी आप इस्टे के लिए request करें तो हमेशा एक या दो night के लिए ही request करें अगर आप ज्यादा दिन के लिए request करेंगे तो आपकी cancel ही होती चली जाएंगी काफी लोग हैं जो मिलना चाहते हैं आपसे एक दूसरे से experience से शेयर करना चाहते हैं बट उनके पास इतना ज्यादा time नहीं है कि वो आपको three days four days still day one two days के लिए थोड़ा possible है मेरको सिरफ couch surfing के दिल एक ही night का इस्टे मिला था बाकी eight nights का इस्टे मुझे कैसे मिला मैंने एक हावर्ड यूनिवरसिटी का वीडियो डाला था उस हावर्ड यूनिवरसिटी के बाहर ही एक हावर्ड यूनिवर्टी Smith Campus Center है वहाँ पर क्याया कि कोई भी अराम से बैठ सकता है कोई भी आराम से रेस्ट क कर सकता है वहाँ के यूनिवर्सिटी के स्टूब्रेंट्स भी बैठ सकते हैं लोकल परसंस भी वहाँ पर अपना टाइम में वो सकते हैं रेस्ट कर सकते हैं एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि वहाँ कुछ लोग लप्टॉप यूज कर रहे हैं कुछ लोग आपस में तो मेरे back के पीछे वो signboard लगा हुआ था और मैं उस hall में जाके rest किया मैंने just बैठा जलसी में बैठा पीछे से दो लड़किया बैठी थी उन लड़कियों ने notice किया notice करते ही वो मेरे पास आई और उन्हाने बोला कि can I take picture of this bird then I said yes of course you can take so इस तरीके से यहां से हमारी conversation start हुई उसने पूछा आप क्या करते हैं मैंने पूछा तो इस तरीके से बाते निकल क्या आई वो मतलब struggle कर रहे थी कुछ startup के लिए तो मने उसे guide कि इस तरीके से आप कर सकते हैं then she said can you meet tomorrow then I said no today is my last night in Boston because tomorrow I have to go there and here is no free stay then she just put a day one status on Facebook and requested two friends then two three friends called me and they said me where are you I am coming please stay with me so इस तरीके से मुझे थ्री नाइट का इस्टे मिला देन अगले दिन हम पिर से मिले मैंने अपने experiences share किये उसने share किये तो काफी कुछ सीखने को मिला एक दूसरे से और साथ में मेरे को free में इस्टे भी मिल गया तो यह मुझे benefit हुआ उसके जस्ट बाद में मैं पहुचा निवाओ नियोक में जो मैंने hostel book किया था उस hostel hostel में जो रूम था उस रूम में सिरफ दोई बैट थे उपर नीचे दो बैट थे एक बैट पे जो person था वो चाइना का था वो एले के अंदर लोस एंजलेस में इस्टेडी कर रहा था और holiday के टाइम पे वो जस्ट घूमने के लिए आया वा था हमारा two days का इस्टे था वहाँ पे हमने experiences share किये then he asked me where you going next then I said next I will also go LA then he said if you are coming to LA then don't forget to join me then इस तरिके से मुझे two days का इस्टे वहाँ पे फ्री में मिला इसके लाओ मेरे कुछ इंडियन फ्रेंड्स रहते थे फिलाडेल्पिया में तो वहाँ पे भी मेरे को three night या इस्टे मिला तो इस तरीके से मुझे फ्री के अंदर nine days इस्टे मिल गया तो उसकी वजह से मेरी कोश्टिंग हो कम आई आप भी इसी तरीके से अपने तरीके लगा सकते हैं काउच सर्पिंग पे जो मैंने बताया वो तरीका लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है लेकिन चांसे बहुत काम है अपने साथ में पैसा जूर्य करें काउच सर्पिंग के भरोसे मत रहें अगर यह वीडियो आपको पसंद आया होगा आपके लिए काफी ज़्यादा है अगर यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर करें वीडियो को लाइक करें कमेंट में जरूर बताएं कि यह वीडियो आपको